तो आज Sus Food Corner पे स्पेशल बन रहा है चिकन के कोफ्ते। ऐसे कोफ्ते जो एक स्पेशल ट्विस्ट के साथ मैं बनाऊंगी, वो रेसिपी देखेंगे तो आपको पता चलेगा। बहुत ही मखमली बनते हैं, चिकन का एक बहुत यूनिक रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए Sus Food Corner का स्पेशल चिकन कोफ्ता करी। नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा चैनल Sus Food Corner पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो इसके लिए ना कोफ्ते के लिए मैं Boneless Chicken ले ली हूँ 300 ग्राम। या तो आप अपना बुचर से इसको मिन्स करवा के ला सकते हैं या इस तरह से चंक्स ले सकते हैं। और इसमें ना कुछ खड़े मसाले मैं यूज़ करूँगी। जावित्री में ले ली हूँ आधा, तीन से चार में हरी इलायची ले ली हूँ, एक इंच दालचीनी का, आधी छोटी चम्मच में गोल मिर्च ले ली हूँ, तीन लौंग ले ली हूँ। ये सबको हम पेस्ट बनाएंगे। और फ़ोरन डालने के लिए तड़का के लिए एक फूल चक्री, एक बड़ी इलायची और एक जो नटमेग होता है ना जायफल, उसका वन फोर्थ लेंगे, आधा का आधा। तो ये 300 ग्राम चिकन का मैं रेसिपी बता रही हूँ। और एक पेस्ट बनाएंगे, पंद्रह लहसुन, एक इंच अदरक और सारे खड़े मसाले डाल देंगे सिवाय फूल चक्री, बड़ी इलायची और नटमेग का, जायफल का। तीन चार चम्मच पानी देके इसको अच्छे से पेस्ट बना देंगे। जितने भी मसाले इस ग्रेवी में जाएंगे वो बस इतने हैं, इसके अलावा और हम कुछ गरम मसाला वगैरह नहीं डालेंगे। उसके अलावा अभी चिकन का मिन्स बनाने के लिए इसको एक ब्लेंडर में डालेंगे। 300 ग्राम चिकन है, मैं आधा आधा डालूंगी। पहले बैच में पाँच लहसुन का कली, छः काजू, अदरक आधा इंच, तीन से चार हरा मिर्च, एक अंडा लूँगी, दो पार्ट में डिवाइड करूँगी तो आधा आप डालूँगी, आधा नेक्स्ट बैच में डालूँगी। जो काजू हम इसमें पीसेंगे ना पाँच से छः, इससे क्या होगा, अच्छे से ये चिकन बाइंड हो जाएगा। चाहे तो आप भुना हुआ चना भी एक दो चम्मच यूज़ कर सकते हैं, पर क्योंकि मैं अंडा यूज़ की हूँ, मैं भुना हुआ चना नहीं यूज़ की हूँ। और इसको इस तरह से पूरा स्मूथ फाइन पेस्ट करना है। जितना ये फाइन होगा उतना अच्छे से आपका जो chicken balls है वो बंधाएगा। तो इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। बाकी का जो डेढ़ सौ ग्राम बचा, तीन सौ ग्राम में चिकन ली थी, इसको दोबारा हम ब्लेंड कर लेंगे। बचा हुआ अंडा, तीन चार लहसुन का कली, थोड़ा सा अदरक और डाल देंगे और इसको भी अच्छे से पीस लेंगे। पानी नहीं डालना है, अंडे के साथ ही पीसना है। तो उसमें अभी कटा हुआ हरा धनिया दो बड़े चम्मच, एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ, कुटा हुआ लाल मिर्च, रेड चिली फ्लेक्स आधी छोटी चम्मच, नमक एक छोटी चम्मच और एक बड़ा चम्मच घी। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि चिकन का मिन्स हम यूज़ कर रहे हैं, चिकनाई इसमें नहीं है। मटन का यूज़ करते तो उसका चर्बी होता, तो एक बड़ा चम्मच घी इसमें बहुत ज़रूरी है। अच्छे से मिला लें, मिला के इसको फ्रिज में रख देंगे एक घंटा के लिए ताकि ये सेट हो जाए अच्छे से। जब तक ये सेट होता है हम ग्रेवी बना लेंगे। तो ग्रेवी के लिए चार बड़े चम्मच में तेल यूज़ की हूँ। मीडियम फ्लेम पे गर्म हो जाए तो दो तेज पत्ते और फ़ोरन के लिए जो खड़े गरम मसाले रखे थे ना, बड़ी इलायची और फुल चक्री, वो डाल देंगे। ज़रा सा सौटे कर लेंगे। थोड़ा सा सौटे हो जाए तो इसमें अभी एक छोटा प्याज को बारीक कटा हुआ डाल देंगे और इसमें दो से तीन हरा मिर्च को बारीक काट के डाल देंगे। अच्छे से प्याज जो है वो गोल्डन होना चाहिए। जितना अच्छे से प्याज गोल्डन होगा उतना अच्छा फ्लेवर आएगा ग्रेवी का। तो जब प्याज गोल्डन हो जाएगा ना, इसमें एक बड़ा साइज़ के प्याज को प्यूरी करके पीस के डालेंगे। बिना पानी के पीसना है, पानी नहीं डालना है। तो ये हम डाल देंगे। अब डाल के इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो अभी ये जो प्याज का पेस्ट डाले ना, इसको अच्छे से भूनने तक, अच्छा कलर आने तक भूनेंगे। मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे, हाई फ्लेम पे ना भूनें। और तब तक कुछ सूखे मसाले मैं ली हूँ, वो देख लेते हैं। लाल मिर्च एक छोटे चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक बड़ा चम्मच, हल्दी आधी छोटी चम्मच, जीरा पाउडर एक छोटे चम्मच और धनिया पाउडर वो है एक बड़ा चम्मच। ये सारा मात्रा 300 ग्राम चिकन का हिसाब से है। अगर मात्रा बढ़ाएंगे चिकन का तो ये भी बढ़ेगा। तो पहले जो अदरक लहसुन और गरम मसाला वाला पेस्ट था ना, वो डाल देंगे। जब प्याज भुन जाए पेस्ट, दो बड़े चम्मच पानी और सारे सूखे मसाले डाल देंगे और कुटा हुआ सूखा मिर्च व रेड चिली फ्लेक्स आधी छोटी चम्मच डाल के मसाला पेस्ट को भून लेंगे खुली आंच पे, मीडियम फ्लेम पे चार से पाँच मिनट, जब तक थोड़ा सूखा ना हो जाए, किनारे से थोड़ा तेल ना छूटे। और उसके बाद एक बड़ा साइज़ का टमाटर को इस तरह से पीस के डाल देंगे, बिना पानी के पीसना है। तो बस इसको मिला लेंगे खुला आंच पे दो से तीन मिनट फ्लेम हाई करके थोड़ा भून लेंगे टमाटर डालने के बाद, और फिर पूरा धीमा करके ढक के छोड़ देंगे पाँच से छः मिनट। इससे क्या होगा, भाप होगा, तो जो भाप होगा स्टीम में टमाटर अच्छे से पक जाएगा, जो मसाले में है वो मिल जाएगा। तो पाँच से छः मिनट बाद देखिए टमाटर ना किनारे से तेल थोड़ा थोड़ा छोड़ दिया। तो अब फ्लेम थोड़ा हाई करके, लो फ्लेम पे ढके थे, हाई करके थोड़ा सा भून ले एक मिनट तक, और उसके बाद फ्लेम वापस से कम करके इसमें दही डालेंगे 50 ग्राम। ये 300 ग्राम मैं चिकन के लिए का रेसिपी बता रही हूँ, मैं बार बार बोल रही हूँ। अगर आधा किलो आप लेंगे तो ये ये मात्रा बढ़ेगा। तो दही डालने के बाद फ्लेम अभी मीडियम पे ही थोड़ा सा खुले में भून ले, उसके बाद लो करके ढक के छोड़ दे अगले सात से आठ मिनट, ताकि दही जो है मसालों में अच्छे से रस बस जाए। सात आठ मिनट बाद ढक्कन हटा के देखेंगे, देखिए किनारों से तेल छूटने लगा है। अब ढक्कन नहीं लगाना है, पूरा लो करके छोड़ देंगे खुली आंच पे सात से आठ मिनट, तब तक जब तक ये सूखेगा और ये कम होगा मसाला, तब तक हम लोग कोफ्ता बना लेंगे। फ्रिज से हम निकाल दिए हैं।
ये ठंडा था तो ना ये सेट हो गया है। अब हाथों में तेल लगा के मीडियम साइज़ के कोफ्ता बॉल्स बनाएंगे। ज़्यादा बड़ा साइज़ का मैं प्रीफर नहीं करती, आप चाहते हैं तो बना सकते हैं, पर मीडियम साइज़ का ही अच्छा लगता है। देखिए इस तरह से 300 ग्राम चिकन में लगभग 17-18 बन गए थे, तो एक दो से तीन जन के फैमिली के लिए ये परफेक्ट होता है इतना क्वांटिटी। तो देखिए इस तरह से बॉल्स बना के थाली में रखते जाएंगे। और मेरा रेसिपी का ख़ास बात है ना, नॉर्मली कोफ्ते ना सब तल देते हैं फिर ग्रेवी में डालते हैं, पर मैं इसको नहीं तलूँगी, डायरेक्टली हम ग्रेवी में डालेंगे, तब भी ये लाजवाब बनेंगे, सॉफ्ट बनेंगे, उतने ही फ्लेवरफुल बनेंगे और बिल्कुल नहीं टूटेंगे, वो गारंटी है मेरा। तो आप एक बारी इस तरह से ट्राई कीजिएगा। तो उधर हमारे मसाले जो है वो भून रहे हैं, सूख रहे हैं, इधर कोफ्ता रेडी हो गया और मसाले कुछ ऐसा दिख रहे हैं। अभी नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से, एक डेढ़ चम्मच नमक डलेगा क्योंकि हम ग्रेवी बनाएंगे। मिला लें और देखिए अभी फ्लेम हाई कर दे, तेल अपने आप छूट देगा साइड से। जब मसाले का पेस्ट तेल छूटने लगे तब इसमें एक ग्लास फुल करके गर्म पानी डालना है और गर्म पानी डाल के वापस से एक बारी थोड़ा सा नमक टेस्ट कर ले अब अपने हिसाब से, और फिर मिला ले। अब एक उबाल जब बहुत जल्दी आ जाएगा क्योंकि हम इसमें गर्म पानी डाले हैं। तो जब इस तरह से उबलने लगे ग्रेवी तो फ्लेम अभी आप हाई पे ही रखें और इस तरह से जो कोफ्ते बॉल्स थे किनारे से धीरे धीरे डालते जाएं, सारे डाल देंगे। बस ध्यान इस बात का रखना है कि फ्लेम अभी हाई पे ही रखें, और क्योंकि हम इसको डाल रहे हैं ना ये तुरंत सेट होगा, तो बस सब सब कोफ्ता डाल के धीरे से कढ़ाई को इस तरह से हिला ले, बिल्कुल भी करछी ना लगाए, स्पैचुला ना लगाए, नहीं तो ये टूट जाएगा। तो बस इसको अभी डाल दे, उबाल तो आ ही गया था, तो बस खुले आंच पे दो तीन मिनट पका ले, फिर फ्लेम पूरा कम करके छोड़ दे अगले सात से आठ मिनट। जी हाँ, सात से आठ मिनट इसको ढक के छोड़ना है। बीच बीच में बस हल्के से कढ़ाई को इस तरह से हिलाते रहें और सात आठ मिनट बाद क्या होगा मैं आपको दिखाती हूँ। कोफ्ते जो है पक के ऊपर आ जाएंगे, अच्छे से उबलने लगेंगे। और देखिए इस तरह से अभी दिख रहे हैं, कलर जो है कोफ्तों का चेंज हो गया है और ग्रेवी का भी बहुत अच्छा कलर आया है। तो इस स्टेज पे तीन बड़े चम्मच में फ्रेश क्रीम डाल रही हूँ। क्रीम ना हो तो आठ से दस काजू को बहुत अच्छे से पीस के पूरा फाइन करके, दरदरा ना डालें, करके उसका पेस्ट डाल दे, मिला ले और अभी धीमी आंच पे लो मीडियम के बीच फ्लेम रख के ढक के छोड़ दे अगले चार से पाँच मिनट, ताकि ये जो हम डालें ना ये अच्छे से रच बस जाए। देखिए ग्रेवी जो है पूरा गाढ़ा हो गया है। कसूरी मेथी आधी छोटी चम्मच, गुलाब जल आधी छोटी चम्मच और केवड़ा वाटर दो ड्रॉप। तो ये सब ना सब चीज़ों को बैलेंस कर देगा और बहुत ही धीमी धीमी प्यारा सा नेचुरल उसका खुशबू को एनहेंस करेगा। गैस ऑफ कर दें और फिर अभी हम गर्मा गर्म कोफ्तों को सर्व करते हैं। और देखिए कोफ्ते जो है बेहतरीन बंद हैं, पूरा शेप में है और ग्रेवी जो है पूरा सिल्की है, गाढ़ा रहता है कोफ्ता का ग्रेवी, पानी वाला ग्रेवी नहीं रहता है। और कलर क्या लाजवाब आया है ग्रेवी का।
तो बस इस तरह से गर्मा गर्म मैं चिकन कोफ्ते को सर्व की हूँ। रोटी रहे, नान रहे, चावल रहे या पुलाव रहे, सबके साथ ये बेहतरीन लगता है। कोफ्तों को हमने फ्राई नहीं किया है, तब भी बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। एक बार इस तरह से ट्राई कीजिएगा, अलग रेसिपी है पर उतना ही स्वादिष्ट है। तो अब समय है कमेंट ऑफ द डे का। तो आज का जो कमेंट है वो है सोनाली सामंत राय का। वो लिखती है, Hi, I am one of your subscriber. I made this recipe today and it came out awesome. Thank you very very much for such a lovely recipe. My whole family enjoyed it. इन्होंने, सोनाली ने कमेंट किया है चाट की रेसिपी पे। Thank you so much Sonali कि आपको मेरा चाट का रेसिपी अच्छा लगा। Thank you for all your love and support. Stay safe and stay connected. और ये जो आज का रेसिपी है ना, चिकन कोफ्ता करी, थोड़ा सा ट्विस्ट है, मैंने पहले ही बोला था। कोफ्ते जो है बिना तले हुए यूज़ किए हैं, लाजवाब बनते हैं। चिकन का अलग ही रेसिपी है, एक बार ट्राई कीजिएगा। Sus Food Corner को आप इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। वीडियो मेरा अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.